नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। गुजरात के मोरबी में जो भीषण हादसा हुआ जिसमें 135 से ज़्यादा लोगों ने जान गंवाई, हालांकि जो अभी पोस्ट आंकड़े हैं वो 135 पे ही रुके हुए हैं, तो 135 लोगों ने जिसमें जिस हादसे में जान गंवाई, उस हादसे की बड़ी वजह पुलिस के मार्फत सामने आई है। पुलिस ने एक हलफनामा दिया है अदालत में। इस हलफनामे में ये कहा गया है कि जो ये पूरा हादसा हुआ वो हादसा पुल में जो बदलाव किए गए उन बदलावों के चलते हुआ। दरअसल पुल में जो पुल का बेस था उसको लकड़ी की जगह पर बदल करके और एल्युमिनियम का कर दिया गया। ये चार लेयर की चादरों वाले एल्युमिनियम का बेस उस पुल पर बनाया गया था। इस बेस के चलते वो पुल भारी हो गया। इसके अलावा और भी कई कारण पुलिस ने इस मामले में खोले हैं। अभी तक जो बातचीत है, जो मीडिया की रिपोर्ट्स कह रही हैं, उसके हिसाब से ये जो पुल था उस पुल की मरम्मत का काम भी ठीक से नहीं हुआ था। इस पुल के मरम्मत में कई खामियां पाई गई हैं। मरम्मत के नाम पे दरअसल केवल इस पुल की सजावट की गई थी। इस पुल के मरम्मत के नाम पे आपको जैसा कि आप लगातार सुनते आ रहे हैं कि ये पुल पिछले छः महीने से मरम्मत के नाम पे बंद था और अभी पाँच दिन पहले, हादसे के पाँच दिन पहले ही इसकी ओपनिंग की गई है और ओपनिंग के समय पर भी किसी तरीके की ना तो इसकी जांच की गई थी और ना ही कोई फिटनेस सर्टिफिकेट या कुछ ऐसा लिया गया था। इसके किसी भी तरीके के इसकी मजबूती की जांच के लिए कोई कदम नहीं उठाया गया था जिम्मेदार लोगों के द्वारा, और इन्हीं सब कारणों के चलते जो है वो ये हादसा हुआ। वहाँ पर जो पुलिस ने अपना हलफनामा दिया है उस हलफनामे में ये बात बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कही गई है कि जो इस पुल के बेस में बदलाव किया गया, जो लकड़ी की जगह पे एल्युमिनियम लगाई गई, उस एल्युमिनियम से पुल का वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया और वज़न बढ़ने के साथ साथ जो कि अन्य जो कारण थे वो कारण मिला करके ये हादसा हुआ। सरकारी वकील ने अपनी बातचीत में ये कहा है कि जो फॉरेंसिक रिपोर्ट्स हैं, जो फॉरेंसिक के एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, उसके हिसाब से मेन जो केबल है वो बदली ही नहीं गई थी। जब एक तरफ पुल का बेस बदल कर बदल दिया गया, उसका वजन बढ़ गया और जो मेन केबल थी वो वही पुरानी केबल को ही इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा जो रिपोर्ट्स हैं उसमें ये भी सामने आ रहा है कि उस मेन केबल को ना केवल बदले जाने के बजाय वो पुराना केबल इस्तेमाल हुआ, बल्कि उसकी जो ना उस पर कोई तेल लगाया गया, ना उसकी ग्रीसिंग हुई, उस केबल पर जंग लगे हुए थे।
जिस जगह से केबल टूटी वहाँ पर जंग लगा हुआ था, इसका मतलब उस केबल पे जो है ऑयलिंग ग्रीसिंग तक नहीं की गई थी। इसके अलावा उसके जो एंकर पिन होता है, इसके जो सस्पेंशन झूला था, उस झूले का जो एंकर पिन था, उस एंकर पिन की मजबूती की कहीं भी जांच नहीं की गई। वो जो एंकर पिन है उसी के सहारे ये पूरी केबल संभाली जाती है, वो पूरी केबल को संभालने के लिए वो पिन होता है। दरअसल इस पिन को स्थायी स्थायी करने का तरीका होता है, उस तरीके में उसको पक्का फाउंडेशन बनाया जाता है और पक्के फाउंडेशन में हुक्स फंसाए जाते हैं और उन्हीं हुक्स में इन केबलों को फंसाया जाता है। साथ ही साथ उसमें ये सुविधा होती है कि उसको ज़रूरत के अनुसार कसा जा सकता है या ढीला किया जा सकता है। पर जो एंकर पिन थी उस एंकर पिन की मजबूती की जांच नहीं की गई और ना ही उस तरफ किसी तरीके का ध्यान दिया गया और इसी के नाते वो एंकर पिन भी वहाँ से जो हुक था, एंकर पिन था, वो टूटी और फिर ये सारे हादसे हुए थे। तो इस तरीके की कई सारी लापरवाहियाँ निकल करके सामने आ रही है, जिसके बाद अब जो सवाल पहले से उठ रहे थे कि आखिर मेंटेनेंस के नाम पे उस पुल में क्या काम हुआ था, छः महीने से जो मेंटेनेंस के नाम पे ये पुल बंद था तो उस मेंटेनेंस में क्या हुआ था। तो उस मेंटेनेंस में हुआ ये था कि दरअसल इस पूरे मेंटेनेंस के काम में दो करोड़ रुपए का जो टेंडर था, उस दो करोड़ रुपए में कंपनी ने, जो भी ऑथराइज कंपनी थी जो इसकी देख रेख कर रही थी, उस कंपनी ने केवल इस पुल के रंग रोगन का काम किया था, केवल इसे सजाने का काम किया था, किसी तरीके से इसकी मजबूती पर कोई काम कंपनी ने नहीं किया था। इसके अलावा जो और खुलासे हैं उसमें ये सामने भी आ रहे हैं, क्योंकि किसी भी तरीके का मटेरियल ना तो कंपनी ने ख़रीदा है, ना किसी मटेरियल की कहीं पर क्वालिटी चेक होने का कोई ऐसा इनके पास प्रमाण पत्र मिला। तो ये जो सारी लापरवाहियाँ हैं वो अपने आप में ये चीज़ें उजागर कर देती हैं कि आखिर ये पुल का जो हादसा है वो हुआ क्यों। इस मामले में चूँकि ये बड़ा मामला रहा, खुद प्रधानमंत्री Narendra modi वहाँ पर पहुँचे, इस तरीके की कई सारी चीज़ें हुई, जो उसमें मंगलवार को गिरफ्तारियां भी हुई थी, करीब नौ लोग गिरफ्तार हो चुके हैं अब तक, जिसमें चार आरोपी जो है वो पुलिस कस्टडी में भेज दिए गए हैं और पांच आरोपियों को न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। कोर्ट ने मंगलवार को जो ये Orewa कंपनी थी जिसके पास मेंटेनेंस का काम था, उनके मैनेजर दीपक पारेख और दिनेश दवे और साथ में जो ठेकेदार जो कॉन्ट्रैक्टर थे प्रकाश परमार और देवांग परमार, इनको शनिवार तक के लिए पुलिस कस्टडी में भेज दिया है। साथ ही साथ जो टिकट बेचने वाला व्यक्ति एम्प्लॉय था, जो कर्मचारी था, इसके अलावा जो सिक्योरिटी गार्ड थे, उनको उन पांचों आरोपियों को हिरासत में भेज दिया गया है। इनका चूँकि इतना ही आरोप है कि ये भाई वहाँ पर ये उसको मैनेज नहीं कर पाए, जो भीड़ है उसका मैनेजमेंट नहीं कर पाए, तो इन पर वो आरोप लगा करके इनको जेल भेज दिया गया है। और इसके अलावा ये चूँकि कहा गया है बाकायदा उसमें कि ये ट्रेंड स्टाफ नहीं था, तो इनका दोष केवल उतना ही बनता है। इस नाते इनमें किसी और किसी तरीके से इनकी इनके लिए रिमांड या उसे कोई मांग रखी भी नहीं गई थी, इसलिए इनको सीधे हिरासत में भेज दिया गया। वहीं जो कंपनी के मैनेजर हैं दीपक पारेख, उनका बयान आता है। उन्होंने अपने बयान में ये बात कही कि ये जो सारा हादसा है वो भगवान की इच्छा से हुआ। कंपनी के सारे लोग जो है उन्होंने खूब मेहनत की, जो कॉन्ट्रैक्टर था उन्होंने खूब मेहनत की, पर इन सब के बावजूद भी भगवान की इच्छा से ये हादसा हो गया। भगवान की इच्छा से ये जो पुल है वो गिर गई। तो अब इस तरीके से ये सारी चीज़ें एक एक करके सारे खुलासे हो रहे हैं कि जो पुल का वज़न एक तरफ बढ़ गया, दूसरी तरफ जो मेन केबल थी उस केबल पर किसी तरीके का मेंटेनेंस हुआ ही नहीं, वहाँ पर कोई काम ही नहीं हुआ, उसमें ऑयलिंग ग्रीसिंग नहीं हुई, उस पर जंग लगा था और जंग एक बड़ी वजह थी जिसकी वजह से वो केबल टूटी। इसके अलावा जो एंकर पिन था वो एंकर पिन भी वैसे का वैसे ही था, एंकर पिन पर किसी तरीके का ध्यान नहीं दिया गया। तो ये सारी ये सारे जो कारण हैं वो अब तक पुलिस के हलफनामे से और सरकारी वकील के बयान से निकल करके सामने आए हैं। ये बड़ा कारण है जिसकी वजह से ये सारी घटना हुई। इस घटना में 135 लोगों को जान गंवाना पड़ा। इसके अलावा वहाँ पर किसी तरीके के सेफ्टी की कोई व्यवस्था नहीं थी। जब पुल पाँच दिन पहले स्टार्ट किया गया उसके बाद वहाँ पर ना तो कोई लाइफ गार्ड रखा गया, किसी तरीके की व्यवस्था हुई, ना ही वहाँ पर किसी ऐसे स्टाफ की व्यवस्था हुई जो ऐसे हादसों के समय पर लोगों को निकाल सके या कुछ ऐसा किसी तैराक की व्यवस्था, इस तरीके की कोई भी अरेंजमेंट वहाँ पर कंपनी के द्वारा नहीं किया गया। ये साथ ही साथ जो कंपनी के लोग थे उन लोगों ने जो टिकट के बेच, जो टिकट बिक्री की बात थी उसमें भी क्षमता से ज़्यादा टिकट बेचा और ये जो सारी लापरवाहियाँ हैं वो निकल करके सामने आई। इसके अलावा रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया है कि जो मेंटेनेंस का काम कराया गया वो भी ट्रेंड स्टाफ से नहीं कराया गया, जो जो इंजीनियर्स थे वो ट्रेंड नहीं थे, वो वो तकनीकी रूप से उतने सक्षम नहीं थे, उनको जो है इस तरीके के स्ट्रक्चर और इसकी जो तकनीकी थी उसकी बिल्कुल भी वो जानकारी नहीं रखते थे। तो ऐसे लोगों को काम दिया गया मेंटेनेंस का, इसके रखरखाव का, जिसकी वजह से इस तरीके के हादसे हुए। साथ ही साथ खबर ये भी आ रही है वहाँ से कि जो मोरबी का जो बार एसोसिएशन है, मोरबी बार एसोसिएशन ने इस घटना में जो भी अन्य लोग, जो भी लोगों के नाम आ रहे हैं उनके किसी भी का भी केस लड़ने से स्पष्ट तौर पर इनकार कर दिया गया है। जानकारी आ रही है कि वहाँ पर बार एसोसिएशन की एक बैठक हुई जिसमें ये तय हुआ कि जो बार एसोसिएशन के सदस्य हैं वो इसमें से किसी भी ऐसे गिरफ्तार व्यक्ति, आरोपी व्यक्ति का मुकदमा नहीं लड़ेंगे, कोई भी इनका इनकी पैरवी करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये सारी जानकारियाँ अब तक वहाँ से निकल करके सामने आ रही हैं। तो कुल मिला जुला करके ये है कि जो आरोपी हैं उनके लिए भी उनके लिए स्थिति जो है वो और विकट होने वाली है, चूँकि गुजरात का मामला है, गुजरात में भी विधानसभा के चुनाव है, खुद प्रधानमंत्री Narendra modi इस मामले में लगातार बैठक ले चुके हैं, वहाँ पर खुद घटनास्थल से लेकर के हॉस्पिटल और तक गए थे। इसके बाद उन्होंने एक वहाँ पर हाई लेवल मीटिंग भी की थी। तो अब ये जो है, जो आरोपी हैं, हालांकि एक मांग बार बार हो रही है कि आखिर कंपनी जो Orewa है, जो देखरेख के लिए जिम्मेदार है, उसके उच्च जो उसके मालिकान है उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है, जो उच्चाधिकारी है उनकी, तो ये इस तरीके की मांगें लगातार बनी हुई है। अब देखना ये होगा कि आगे इसमें पुलिस के द्वारा क्या कार्रवाई होती है और क्या अगले क्या और कड़े कदम सरकार द्वारा उठाए जाते हैं। बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।